हेलो गाइस, हम बात करने वाले हैं SALASAR TECHNO ENGINEERING इस कंपनी के बारे में। इस कंपनी का क्वार्टर थ्री एफ वाई ट्वेंटी थ्री का रिजल्ट आ चुका है सामने। कैसा रहा इस कंपनी का रिजल्ट और क्या इस कंपनी ने डिविडेंड दिया है कि नहीं, इसी के बारे में डिस्कशन करेंगे, तो वीडियो को ज़रूर से एंड तक देखते रहना। SALASAR TECHNO ENGINEERING इस कंपनी की बात करें तो कंपनी का रिजल्ट आप लोगों के सामने प्रेजेंटेड है, कंसोलिडेटेड रिजल्ट है। क्वार्टर एंड क्वार्टर बेस के ऊपर कंपनी के रिजल्ट को कंपेयर करेंगे। ये इस क्वार्टर का रिजल्ट है, ये पिछले क्वार्टर का रिजल्ट है, ये पिछले साल सेम क्वार्टर का रिजल्ट देखने को मिल जाता है। कंपनी की इनकम की बात करें, revenue from operation and other income को मिलाकर कंपनी का टोटल इनकम इस क्वार्टर के अंदर twenty four thousand ninety three point four four lakh rupees का कंपनी का टोटल इनकम है। क्वार्टर एंड क्वार्टर बेस के ऊपर कंपनी की इनकम कम हुई है, बाकी पिछले साल सेम क्वार्टर के मुकाबले कंपनी की इनकम में अच्छी बढ़ोतरी देखने को मिल जाती है। बाकी इस कंपनी के एक्सपेंस की बात करें तो कॉस्ट ऑफ रेवेन्यू एंड अलग-अलग यहाँ पर कॉस्ट को मिलाकर कंपनी का टोटल एक्सपेंस यहाँ पर देखने को मिल जाता है twenty two thousand six hundred fifty four point zero eight lakh rupees का। क्वार्टर एंड क्वार्टर बेस के ऊपर जिस प्रकार से कंपनी की इनकम है वो यहाँ पर कम होती हुई नजर आ जाती है, वैसे वैसे कंपनी ने अपने एक्सपेंस को भी कम किया है, जो एक बहुत ही ज़्यादा पॉजिटिव चीज़ है। बाकी यार इस कंपनी के नेट प्रॉफिट की बात करें तो टैक्स एंड एक्सपेंस आइटम काटने के बाद इस क्वार्टर के अंदर one thousand sixty nine point three three lakh rupees का नेट प्रॉफिट जनरेट किया है, जो क्वार्टर एंड क्वार्टर बेस के ऊपर और पिछले साल सेम क्वार्टर के मुकाबले कंपनी के प्रॉफिट्स में एक अच्छी बढ़ोतरी होती हुई नजर आ जाती है। बाकी इस कंपनी के ईपीएस अर्निंग पर शेयर की बात करें तो ज़ीरो पॉइंट सिक्स थ्री रुपीज़ का कंपनी का ईपीएस ट्रेड हो रहा है, जो क्वार्टर एंड क्वार्टर बेस के ऊपर थोड़ा सा यहाँ पर बढ़ा है। बाकी पिछले साल सेम क्वार्टर के मुकाबले भी कंपनी के ईपीएस अर्निंग पर शेयर के अंदर एक अच्छा जंप देखने को मिल जाता है। सलासर टेक्नोलॉजी बहुत ही बढ़िया कंपनी रिजल्ट प्रेजेंट करती हुई नजर आ जाती है। अभी यहाँ पर बात कर लेते हैं कंपनी के शेयर में करना क्या चाहिए। तो देखो टेक्निकल बेस के ऊपर देखने जाओगे तो यार कंपनी ने एक लंबा कंसोलिडेशन जोन दिखाया है। आप लोग देखने जाओगे कंपनी का शेयर यहाँ पर पिछले कुछ टाइम में एक अच्छी तेजी के बाद अच्छी तेजी आई, बहुत बढ़िया, और उसके बाद ये कंपनी का शेयर पिछले एक समय के आ, पहले पहले ये कंपनी का शेयर एक बहुत बड़ा कंसोलिडेशन जोन दिखाया, ठीक है। मतलब यही रेंज के अंदर कंपनी का शेयर ट्रेड हुआ करता था, इससे यहाँ पर कंपनी ने ब्रेकआउट कर दिया है। अभी फिर से यहाँ पर से एक रैली आएगी और यही रेंज के अंदर कंपनी का शेयर ट्रेड होगा और उसके बाद वापस से तेज़ी आएगी। ये एक यहाँ पर पैटर्न इस कंपनी के अंदर बन सकती है। तो मेरी आप लोगों को सलाह रहेगी, जो आप लोग यहाँ पर कम रिस्क के साथ इस कंपनी के अंदर इन्वेस्टमेंट करना चाहते हो तो भाई forty two rupees, forty three rupees का अच्छा लेवल है। बाकी पैंतीस रुपये का, पैंतीस रुपये पचास पैसे साठ पैसे के आसपास इस कंपनी के अंदर थोड़ी बहुत ज़्यादा क्वांटिटी हमें आप लोग खरीदारी करना चाहते हो तो कर सकती हो, ठीक है। बाकी इस कंपनी के अंदर बिकवाली करने का टारगेट शॉर्ट टर्म का टारगेट रहेगा फिफ्टी फोर रुपीज़ का लेवल एंड फिफ्टी एट रुपीज़ का लेवल। बाकी यार आप लोग यहाँ पर सलासर TECHNO ENGINEERING इस कंपनी के अंदर इन्वेस्टेड हो तो मेरी सलाह ये है कि यार company high risk high return वाली कंपनी है, मतलब पैसा लगेगा, मतलब जाएगा तो बहुत ज़्यादा जा सकता है और मिलेगा तो यार उतना ही ज़्यादा मिल सकता है। तो अपने रिस्क एपिटाइट को ध्यान में रखते हुए इस कंपनी के अंदर इन्वेस्टमेंट करना। और जिन लोगों को पता ही नहीं है ये कंपनी एग्जैक्टली क्या काम करती है उन लोगों को मैं दिखा भी देता हूँ। चलो बाकी ये कंपनी काम क्या करती है इसकी बात करें तो भाई कंपनी यहाँ पर से अलग अलग टाइप के fast growing steel structure and उसका यहाँ पर इंफ्रास्ट्रक्चर मैन्युफैक्चरिंग करने का कामकाज करती है। Company telecom, energy and railway sector से जुड़े हुए अलग अलग प्रोडक्ट्स एंड स्टील स्ट्रक्चर बनाने का कामकाज करती है। मात्र कंपनी का मार्केट कैप है वो यहाँ पर चौदह सौ करोड़ रुपये इसका देखने को मिलता है। तो ये कुछ चीज़ें हैं जो आप लोग ज़रूर से ध्यान में रख सकते हो। तो ये था यहाँ पर इस कंपनी को लेकर पूरा यहाँ पर क्वार्टर थ्री का एनालिसिस। इन्वेस्टेड हो जैसे मैंने बोला होल्ड रख सकते हो, बाकी इन्वेस्टेड नहीं हो तो कुछ लेवल्स मैंने बताया जहां पर खरीदारी और बिकवाली कर सकते हो, ठीक है। तो बस आज के लिए इतना ही। वीडियो पसंद आए तो लाइक एंड चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना। Good bye love good bye, फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Good bye.